HELLO STUDENTS, next हम स्टार्ट करेंगे Chapter 13 statistics का एग्जाम्पल नंबर 1। देखो क्या कह रहा है, find the Mean Deviation about mean for the following data. देखना आप क्वेश्चंस आपको कितने अच्छे समझ में आने वाले हैं। देखो इसने बोला Mean Deviation निकालो, ठीक है छोड़ो इस बात को, अबाउट मीन निकालो। तो सबसे पहले मीन निकालो आप इसका, सबसे पहले क्या निकालो, मीन। मीन का मैं ये सिंबल यूज कर रहा हूं यहाँ पर, कैसे निकालते हैं मीन, 6 plus 7 plus 10 plus 12 plus 13 plus 4 plus 8 plus 12 करा मैंने, 6 7 10 12 13 4 8 एंड 12, ठीक है। डिवाइड किससे होगा, जितनी टोटल टर्म्स है, लाइक 3 4 5 6 7 8, ठीक है, करो ऐड 6 7 13 और 13 13 26, 39 और 38 हो गया, 12 और जोड़ेंगे तो 38 और 10 48 हो गया, 48 48 49 50 60, uh, 70 72, क्लियर है। और 8 9 जा, ये लो, ये आपके पास क्या निकल के आ गया, मीन निकल कर आ गया, ठीक है भाई, यहां तक मेरे ख्याल में कोई दिक्कत नहीं होगी। अब Mean Deviation निकालते हैं। देखो Mean Deviation निकालने के लिए सबसे पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा, डेविएशन निकालना पड़ेगा। अब डेविएशन क्या होता है, डेविएशन होता है एक्स आई माइनस एक्स, ठीक है, और इसका हम निकालेंगे मोड, क्योंकि हम Mean Deviation किस पे निकालते हैं, एब्सोल्यूट डेविएशन पे निकालते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं एब्सोल्यूट डेविएशन फाइंड कर रहा हूं मैं, क्या फाइंड कर रहा हूं मैं, एब्सोल्यूट डेविएशन फाइंड कर रहा हूं, यानी हर एक वैल्यू में से 9 माइनस करना है। तो मोड लगा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। तो 6 माइनस 9 पे मोड, 7 माइनस 9 पे मोड, 10 माइनस 9 पे मोड, 12 माइनस 9 पे मोड, 13 माइनस 9 पे मोड, 4 माइनस 9 पे मोड, 8 माइनस 9 पे मोड और 12 माइनस 9 पे मोड, ठीक है। देखो वैल्यूज क्या आ गई, 6 में से 9 गया 3, बट नेगेटिव का था, मोड लगा हुआ है, पॉजिटिव हो गया, ठीक है छोड़ो। 7 में से 9 गया तो कितना हो गया 2, ठीक है पॉजिटिव। 10 में से 9 गया 1, ओके। 12 में से 9 गया तो 3, ओके। 13 में से 9 गया 9, 10 11 12 13, कितना हो गया 4 हो गया। ये 9 गया 5, ओके। 8 में से 9 गया 1, ओके। 12 में से 3 9 गया 3। बताओ समझ में आया क्या? ये आपके पास क्या है, एब्सोल्यूट डेविएशन आ गया। अब देखो एब्सोल्यूट डेविएशन से हमें क्या निकालना है, Mean Deviation about mean निकालना है। तो कैसे निकालते हैं इस वैल्यू को, देखो फॉर्मूला लिख देता हूं, Mean Deviation about mean, formula होता है इसका समेशन आई की वैल्यू 1 से चलेगी कहां तक चलेगी, एन तक। एन हमारा क्या है, 8 है। क्यों? क्योंकि हमारे पास टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज कितनी है, 8 है। तो ये चीज आप ध्यान देना। यहां मैं लिख रहा हूं एक्स आई माइनस एक्स पे मोड, ठीक है, और पॉन के अंदर क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा मेरे पास। क्लियर है यहाँ पे, ठीक है। और एन क्या है मेरे पास, नंबर ऑफ टर्म्स, तो मैं डायरेक्टली 8 यहाँ पर पुट कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर 8 पुट कर देता हूँ, चलो डायरेक्टली।
इस समीशन लगने का मतलब क्या हो गया, इन सारी वैल्यूज का सम करना है, three plus two plus one, ठीक है, तो three plus two plus one plus three four five one plus three, okay, three two five six, six three nine, ten, nineteen, twenty, twenty two by eight. बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है यहाँ पे? तो ये हो गया आपका आंसर कंप्लीट 22 बाई 8। आप चाहो तो उसको पॉइंट पे निकाल सकते हो, कैसे निकाल सकते हो, एट टू ज़ा सिक्सटीन हो गया, ओके एट आया पॉइंट जीरो, सही है ना, सिक्सटीन सिक्स, एक सेकंड सिक्स आएगा, सॉरी फोर फाइव सिक्स था यहाँ पे, ठीक है, fifty six four zero eight five ज़ा फोर्टी, टू पॉइंट सेवन फाइव आ गया आपके पास। अब समझ में आया फॉर्मूलाज आपको जब तक आप क्वेश्चन यूज नहीं करोगे, जब तक क्वेश्चन सॉल्व नहीं करोगे, तब तक आप उन फॉर्मूलाज को अप्लाई करके ये नहीं देख सकते कि एक्चुअल में क्वेश्चन सॉल्व कैसे हो रहा है। तो इसीलिए मेरा कहने का मतलब क्या है कि आप यहाँ पर, अ, मोर एंड मोर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। Statistics मैं बता रहा हूँ सबसे अच्छा मार्क्स निकालने का चैप्टर यही है शायद, Statistics और एक आपका प्रोबेबिलिटी लास्ट चैप्टर जो है ना, इन दोनों को मिला के शायद ये मेरे ख्याल में 8 या 10 मार्क्स के चैप्टर होंगे। Statistics में से आपके पास आराम से 6 मार्क्स का क्वेश्चन पुट होगा, गारंटी है इस बात की, पक्की बात है। एक या 2 क्वेश्चन पूछते हैं और डायरेक्टली लॉन्ग के अंदर पूछा जाता है ये, मतलब जो, अ, लॉन्ग आंसर आते हैं लास्ट क्लास में वहां पे, तो ये आपके लिए एक प्लस पॉइंट रहेगा, बस कैलकुलेशन अच्छी होनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे एग्जाम्पल 2 नेक्स्ट स्लाइड में।